फ्रेंड्स, मैं राधिका R Bantu recipe में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं शक्कर पारे। ये बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। आप इसे इस दिवाली पर जरूर ट्राई करें और यदि मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को हमेशा की तरह लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं शक्कर पारे।
शक्कर पारे बनाने के लिए मैंने लिया है डेढ़ कप मैदा, एक कप पिसी हुई शक्कर। आप यहाँ पर शक्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर मैंने लिया है आधा कप घी, चार इलायची जिसे मैंने पीसकर पाउडर बना लिया है। सबसे पहले हम एक थाली में डाल लेंगे मैदा, फिर इसमें डालेंगे हम घी और अब इन्हें हमें अच्छे से मिलाना है। पूरे घी में मैदे को अच्छे से मिला लेंगे। मैंने घी को पूरे मैदे में अच्छी तरह से मिला लिया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, जब हम घी डालें और इस तरह से इसे बाइंड करें तो ये इस तरह से बाइंड होना चाहिए, तभी आपके शक्कर पारे बहुत ही खस्ता बनेंगे। आप यहाँ पर घी घी की जगह तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे पिसी हुई शक्कर, थोड़ी थोड़ी डालते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। यदि आप शक्कर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो शक्कर को सबसे पहले आप थोड़े से पानी में घोल लीजिए या दूध में घोल लीजिए, उसके बाद उस पानी से आप इसका आटा लगा लीजिए। अब हम इसमें डाल देंगे कुटी हुई इलायची, इसे भी डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर शक्कर पारे के लिए आटा लगाएंगे। पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालें क्योंकि हमने इसमें पिसी हुई शक्कर डाली है और जैसा कि आप लोगों को पता है शक्कर भी पानी छोड़ती है, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके पानी डालें, नहीं तो ये डो बहुत ही गीला हो जाएगा। इस चीज का ध्यान रखें। शक्कर पारे खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और बहुत ही आसान है इसे बनाना। कुछ लोग शक्कर पारे का आटा लगाने के लिए दूध का इस्तेमाल करते हैं। मैंने यहाँ दूध का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने यहाँ पानी का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दिवाली के समय पे शक्कर पारे जरूर बनाए जाते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं और बनाने में भी बहुत आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। और सबसे खास बात, इसे बनाने के लिए बहुत ही कम सामान की ज़रूरत होती है। मैं अपने घर में इसी तरह से ये शक्कर पारे बनाती हूँ, तो आप भी एक बार इसी तरह से ये शक्कर पारे की रेसिपी को ट्राई करें। देखिए, अब ये धीरे धीरे बाइंड होने लगा है।
मैंने शक्कर पारे के लिए आटा लगाकर तैयार कर लिया है, तो इसे अब हम दस से पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये आटा भी सेट हो चुका है। तो अब हम शक्कर पारे बनाएंगे। हम पहले इसे इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, मैं चार पार्ट में डिवाइड कर रही हूँ। अब इसे लोई की तरह तैयार कर लेंगे, इस तरह से गोल कर लेंगे हम। मैंने लोई रेडी कर ली है, तो अब हम इसे बेलेंगे, इसे साइड में रख देते हैं। तो इस तरह से हम एक लोई लेंगे और इसे हम हल्के हाथों से बेलेंगे। इसे एडजस्ट करते जाइए इसके जो किनारों को इस तरह से, और ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। तो हम इसे वापस से पलट देंगे इस तरह से और इसके किनारों को ऐसा एडजस्ट करेंगे और वापस से बेलेंगे। देखिए इस तरह से हमें बेलना है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे इस तरह से। ये देखिए, मैं इसे डायमंड शेप में काट रही हूँ, आप चाहे तो इसे चौकोर शेप में भी काट सकते हैं इस तरह से। देखिए अब हम इसके जो आउट साइड के छोटे छोटे से टुकड़े हैं इसे हटा देंगे और वापस से डो में मिला लेंगे और इन्हें उठाकर प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह से हम सारे शक्कर पारे बनाकर पहले रख लेंगे। देखिए कितने बढ़िया दिख रहे हैं ये शक्कर पारे। इसी तरह से हम सारे शक्कर पारे पहले बना लेंगे। मैंने सारे शक्कर पारे बनाकर तैयार कर लिए हैं, तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। मैंने पहले से ही तेल गर्म होने के लिए रख दिया था, तो अब हम इसमें थोड़ा सा इस तरह से आटा डाल के देखेंगे शक्कर पारे का कि तेल अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं। आप देख सकते हैं धीरे धीरे से इसमें बबल्स आ रहे हैं, मतलब तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है शक्कर पारे फ्राई करने के लिए। तो इसे अब हम बाहर निकाल देंगे। अब हम इसमें शक्कर पारे डाल देंगे।
अब शक्कर पारों को हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई होने देना है। इसे फ्राई करने के लिए जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें, बिल्कुल धीमी आंच पर इसे फ्राई होने देना है। यदि आप इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से तो सिक जाएंगे, अंदर कच्चे रह जाएंगे। इस चीज़ का ध्यान रखिए। हमें इन्हें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है। अब आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है। अब हमें इसे थोड़ी देर के लिए और फ्राई करना है। अब ये अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इन्हें अब हम तेल से बाहर निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे शक्कर पारों को फ्राई कर लेंगे। मैंने सारे शक्कर पारों को फ्राई कर लिया है, तो गैस बंद कर देंगे और इन्हें भी तेल से बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए कितने बढ़िया खस्ता शक्कर पारे बनकर तैयार हुए हैं। एक शक्कर पारा मैं आपको तोड़ के बताती हूँ। ये देखिए कितने खस्ता है ये, और ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you friends for watching my video.